खमा घनी आप सबको वेलकम बैक। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे हो। अभी अभी लाइट आई है, इसलिए क्लास सेशन आपका थोड़ा सा लेट स्टार्ट हुआ है। जस्ट अभी लाइट आई है, मैंने फटाफट से सिस्टम ऑन किया है सारा और आ गई हूँ आप सबके सामने क्लास लेने के लिए। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इसको, आज के सेशन को। आई होप सबको आवाज़ आ रही है, ऑडियो वीडियो प्रॉपर है, प्लीज़ बता दो एक बार ज़रा। कई बार क्या करें ना, कुछ भी नहीं हो पाता। अरे लाइट नहीं थी बच्चों, क्लास तो लेनी है, लाइट नहीं थी, सॉरी। हाँ जी, आवाज़ आ रही है तो चले स्टार्ट करते हैं। या मैं क्यों नहीं दिख रही हूँ खुद को ही, क्या हो जा, अच्छा मैं कैमरे के सामने ही नहीं हूँ, दिखूंगी कहाँ से। <laughs> चले स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। शेखावाटी किसान आंदोलन उन्नीस सौ सैंतालीस में किसके प्रयासों से समाप्त हो पाया था? जमनालाल बजाज जी, जयनारायण व्यास, माणिक्यलाल वर्मा या फिर हीरालाल शास्त्री। चलिए बताइए, शाबाश, शुरू करते हैं।
इसका आंसर आ गया है सबका, बी आंसर आ गया है। चलिए तो चेक कर लेते हैं। तो इसका आंसर है हीरा लाल शास्त्री जी। याद कर लीजिए इसका आंसर क्या है, हीरा लाल शास्त्री जी, ठीक है। तो शेखावाटी किसान आंदोलन किसके एफर्ट्स के साथ जो है प्रयासों से समाप्त हुआ? आंसर आएगा option number D, Hira Lal Shastri ji. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बिजोलिया किसान आंदोलन के प्रणेता कौन थे? विजय सिंह पथिक, जमनालाल बजाज, केसरी सिंह बारहट या फिर अर्जुन लाल सेठी? बताइए तो इसका क्या आंसर आएगा? ए आंसर दिया है, चलिए चेक कर लेते हैं। बिल्कुल करेक्ट आंसर है विजय सिंह पथिक जी, ठीक है, हाँ जी। अगला क्वेश्चन है, मानगढ़ नरसंहार जो हुआ था ये कौन से वर्ष में हुआ? 1911, 1912, 1913, 1914, मान, 14, मानगढ़ पहाड़ी पे बांसवाड़ा के अंदर, ठीक है। तो ये कहाँ पे हुआ था, इसका क्या आंसर आएगा? इसका आंसर दे दिया आप सबने 1914, 1913 सबके मिसलेनियस आंसर है, तो इसको याद कर लीजिए। 1913 इसकी डेट भी पूछी जाएगी और जहां तक मुझे याद है, जहां तक मुझे याद है इसकी डेट शायद से 17 नवंबर 1913 है, ठीक है। तो ये डेट पे भी क्वेश्चन आते हैं, तो हम सभी को ये डेट भी याद रखनी है, 17 नवंबर 1913, ठीक है। हम्म रूपा जी कृपा जी धाकड़ जो है ये किस किसान आंदोलन में शहीद हुए थे? रूपा जी धाकड़ जी हमारे दो किसान किस किसान आंदोलन में शहीद हुए थे? बिजोलिया में, बेंगू में, बीकानेर में या फिर बराड़ के अंदर? बताइए। शाबाश, जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करने में कंजूसी मत कीजिएगा। ऐसे क्लिक करना है, जस्ट एक बटन आपको प्रेस करना है और वीडियो लाइक हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर सबके मिसलेनियस आंसर है, तो इसका आंसर आएगा बेंगू आंदोलन। इसका क्या आंसर आएगा? बेंगू आंदोलन। बेंगू कहाँ पे पड़ता है जरा मुझे बताइएगा। तो अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। दुधवा खड़ा किसान आंदोलन कौन से राज्य से संबंधित है? दुधवा खड़ा किसान आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर या फिर जयपुर? बताइएगा। शाबाश। तो इसका क्या आंसर आएगा बताइएगा। दुधवा खड़ा किसान आंदोलन कहाँ से संबंधित है? जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर या फिर जयपुर। तो इसका आंसर आ गया है सबका बीकानेर, बिल्कुल करेक्ट। इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बीकानेर, ठीक है। और बेंगू को सर्च जरूर करना। अगला क्वेश्चन है, कौन सा सही सुमेलित है? यानी कि मारवाड़ किसान आंदोलन 1920 में हुआ था क्या? शेखावाटी किसान आंदोलन 1927 में हुआ था, भरतपुर किसान आंदोलन 1938 में, बेंगू किसान आंदोलन 1921 में। तो which of the following is correctly match? तो मैं इस साइड हो जाती हूँ ताकि हिंदी वाले ऑप्शंस आपको अच्छे से दिखाई दे। बताइएगा। मारवाड़ किसान आंदोलन, शेखावाटी किसान आंदोलन, भरतपुर किसान आंदोलन और बेंगू किसान आंदोलन।
इसका क्या आंसर होएगा? ठीक है, तो चले इसका आंसर आ गया होगा आई होप, तो चेक कर लेते हैं। इसका आंसर है सी, भरतपुर किसान आंदोलन 1938। ठीक है, कौन सा सही सुमेलित है? भरतपुर किसान आंदोलन 1938। ठीक है, तो इसका आंसर सब लोग अलग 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 आंसर दे रहे हैं, तो इसको एक बार चेक कर लेना। ठीक है, बेंगू 1921। ठीक है, कई बार एक आधे क्वेश्चन में ऐसे हो जाता है। फिर जो है 1913 का भील विद्रोह कहाँ हुआ था? बड़ा आसान क्वेश्चन है, अभी अभी हम पढ़ के चुके हैं। डूंगरपुर, मानगढ़, कुशलगढ़ या फिर बीकानेर, बताइएगा इसका क्या आंसर आएगा। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलेगा। ठीक है, तो 1913 का भील विद्रोह कहाँ पे हुआ था, ये क्वेश्चन है। डूंगरपुर, मानगढ़, कुशलगढ़ या फिर बीकानेर। इसका आंसर दिया है, बिल्कुल करेक्ट है, एकदम करेक्ट है, मानगढ़ पहाड़ी बांसवाड़ा के अंदर। ठीक है, उसके बाद है ट्रेंच कमीशन किस चीज से संबंधित है? जो ट्रेंच कमीशन है वो क्यों बनाया गया था? ट्रेंच आयोग किस चीज से संबंधित है? मारवाड़ किसान आंदोलन से, शेखावाटी से, भरतपुर से या फिर बेंगू किसान आंदोलन से। ठीक है, क्वेश्चन सबको दिख रहा है। ट्रेंच कमीशन जो है वो किस चीज से संबंधित है? तो ये हमारा आज का प्रश्न है अभी का। डी और बी सबके मिक्स्ड आंसर्स आ रहे हैं इसमें। ट्रेंच कमीशन किस चीज से संबंधित है? मारवाड़, शेखावाटी, भरतपुर, बेंगू, बताइए। चलिए इसका चेक कर लेते हैं आंसर क्या है। बेंगू किसान आंदोलन से संबंधित है। याद कर लोगे ये क्वेश्चन। ट्रेंच कमीशन किससे संबंधित है? बेंगू से संबंधित है। ठीक है, तो जिनका सही है तो ठीक है, जिनका नहीं सही है वो इसको करेक्ट कर ले। अगला क्वेश्चन है, शेखावाटी का जाट आंदोलन कौन से वर्ष में हुआ था? शेखावाटी का जाट आंदोलन किस वर्ष हुआ था? 1927, 25, 12 या फिर अठारह सौ सतानवे, बताइए इसका क्या आंसर आएगा, बताओ। शाबाश। सीईटी का आप लोगों का डेट शीट आ गई है, पता चला 6 जनवरी 7 जनवरी को पेपर हो रहे हैं सीईटी के, तो सीईटी का कुछ सीरीज स्टार्ट किया जाए, क्या कहती है जनता, क्या कहते हैं बताओ। शेखावाटी का जाट आंदोलन 1925, बिल्कुल करेक्ट, एकदम करेक्ट है, 1925 में हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में भील और गरसिया लोगों को संगठित करने के लिए संप सभा की स्थापना किसने की थी? बड़ा आसान क्वेश्चन है, कौन सी सभा की? संप सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? गुरु गोविंद गिरी जी के द्वारा, विजय सिंह पथिक, केसरी सिंह बारहट या फिर हनुमान जी के द्वारा, किसके द्वारा की गई थी?
इसका आंसर दीजिएगा। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिएगा, ठीक है। और कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स दिया करो कि आपको सेशन कैसा लगता है। कोमल ने लिखा है एक कमेंट कि मैम अच्छे क्वेश्चंस थे, तो आप लिखते हो तो मेरा को अच्छा लगता है, मोटिवेशन लेवल हमारा हाई होता है। बिल्कुल सही है इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए। कब की थी? अठारह सौ तिरासी में की थी। अगर आप भूल जाते हो कि कौन से सन में की थी, मान लीजिए कुछ नए बच्चे हैं जिनको पहली बार तैयारी कर रहे हैं, तो देखो सांप जैसी शेप बना लो। सांप ऐसे चलता है ना बच्चों, ऐसे चलता है सांप, सांप की शेप, तो ये आठ आठ डबल आ जाएगा, यानी कि अठारह सौ। और फिर सांप को आप आधा कर दो एक तरीके से, तो यहाँ पे तीन नंबर निकल के आएगा। तो कब की थी? अठारह सौ तिरासी में की थी। इसको आप याद कर सकते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गोविंद गिरी जी कौन सी कास्ट से, कौन सी जाति से बिलोंग करते हैं? भील, गरासिया, बंजारा या फिर मीना, कौन सी जाति से संबंधित है बताइए। उनकी खुद की पर्सनल जाति जो है वो यहाँ पे पूछी गई है, बताइए। शाबाश। सेकंड ग्रेड की भी कराओगे क्या? हाँ करवा देंगे। जो आपके जो भी टॉपिक्स चाहिए, जो भी आप लोगों के चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मेंशन किया करो, ठीक है, कि मैम ये वाले टॉपिक पे एमसीक्यूज करा दो, या कोई टॉपिक भी अगर आप डिटेल करना चाहते हैं तो जिसकी जैसी डिमांड आएगी। जैसे एक बच्चे ने बोला था कि एकीकरण पे करा दो, तो उसके एमसीक्यूज तो मैंने करा दिए, अगर थ्योरी बोलेंगे तो थ्योरी भी करा देंगे, ठीक है। तो इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट है, बंजारा जाति से बिलोंग करते थे गुरु गोविंद गिरी जी, बंजारा जाति से बिलोंग करते थे, बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। बिजोलिया ठिकाना के संस्थापक कौन थे? ठीक है, तो ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा। बिजोलिया ठिकाना के संस्थापक हमसे पूछ रहे हैं, अशोक परमार, विजय सिंह, केसरी सिंह या फिर हनुमान सिंह। तो इसका क्या आंसर होगा बिजोलिया ठिकाना के, बताइए। शाबाश। reet की कर रहे हो, reet मेंस की, reet मेंस की भी करा देंगे। देखो rajasthan gk तो सब में सेम है ना, तो जो कॉमन सब्जेक्ट है उस वाले सब्जेक्ट की तैयारी मैं आप लोगों को करा दूंगी, ठीक है। केसरी सिंह नहीं नहीं नहीं, अशोक परमार आएगा, ये आना चाहिए। हाँ, बिजोलिया ठिकाना के संस्थापक, बहुत पहले बिजोलिया ठिकाना किसने बसाया था, कहने का मतलब ये है, तो इसका आंसर आएगा अशोक परमार, ठीक है। क्या आंसर होगा? अशोक परमार आंसर इसका होगा। भरतपुर के जाट नेता जिन्होंने शेखावाटी के किसानों को कृषक आंदोलन के लिए प्रेरित किया, उनका नाम पूछ रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लो, मैं स्क्रीन से हट गई हूं। चंद्रभान, घासीराम, मूलराम या फिर देशराज। तो क्या आंसर आएगा? भरतपुर के जाट नेता जिन्होंने शेखावाटी के किसानों को किसान आंदोलन के लिए प्रेरित किया, तो आंसर हमसे पूछ रहे हैं चार ऑप्शंस में से, तो इसका क्या आंसर आएगा? देशराज आंसर दिया है, ठीक है। प्रजामंडल कराना, प्रजामंडल कल रात वाले सेशन में करवा दिया है, एमसीक्यूज का बड़ा सा सेशन करवाया है, एक घंटे का वीडियो है, देख लेना उसको, ठीक है। हाँ कल ही करवाया है, कल रात को ही, ठीक है। तो इसका आंसर है देशराज, ठीक है। अगर आप भूल जाते हो देशराज जी कहां से संबंधित हैं, तो देखिए भरतपुर से है, ठीक है। अब भरतपुर में कौन से देश का नाम आ रहा है? हमारे प्यारे भारत देश का नाम आ रहा है। तो भारत क्या है? भारत एक देश है, तो उससे आप याद कर लो भरतपुर से संबंधित थे कौन? देशराज जी, और उन्होंने शेखावाटी के किसान आंदोलन को आ, के लिए किसानों को प्रेरित किया था।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा सुमेलित नहीं है, नहीं वाला पूछा है। अठारह सौ सत्तानवे बिजोलिया आंदोलन, सीकर आंदोलन 1912, डाबड़ा घटना उन्नीस सौ सैंतालीस और चंद्रावल घटना 1945। तो इसका क्या आंसर होएगा, कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, क्वेश्चन ये पूछ रहे हैं, ठीक है, बताओ। सी आंसर दिया है, कुछ ने बी दिया है, मिक्स्ड आंसर्स आ रहे हैं सबके, ठीक है। तो इसका आंसर चेक कर लेते हैं हम लोग। तो इसका आंसर है सीकर आंदोलन, ठीक है, इसका आंसर है सीकर आंदोलन, जो कि 1912 में ना होकर के 1922 में हुआ था, ठीक है। तो इसको आप करेक्ट कर लेना, तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। हम्म। शेखावाटी जकत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? शेखावाटी जकत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? पंडित नरोत्तम लाल जोशी, विजय सिंह, केसरी सिंह, हनुमान सिंह। पंडित नरोत्तम लाल जोशी, विजय सिंह, केसरी सिंह, हनुमान सिंह। चलो इसका आंसर चेक कर लेते हैं। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए पंडित नरोत्तम लाल जोशी। इसका आंसर है option number A Pandit Narottam Lal Joshi, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, साधु सीताराम दास कौन से आंदोलन से संबंधित है? बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। बिजोलिया, बेंगू, बीकानेर या फिर बराड़, कौन से आंदोलन से संबंधित है बताइए। जिला दर्शन भी कराओगे क्या मैम? जो जो टॉपिक्स चाहिए ना कमेंट सेक्शन में लिख दिया करो, अगर आप बोलोगे तो जिला दर्शन भी करा देंगे, क्यों नहीं कराएंगे। ए आंसर दिया है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। ब्रह्मानंद जी, साधु सीताराम, फतेहकरण चारण, ये तीनों बिजोलिया आंदोलन के प्रथम चरण से संबंधित हैं, ठीक है। तो इन तीनों व्यक्तियों के नाम आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नानक भील और देवीलाल गुर्जर ये कौन से आंदोलन से संबंधित है? बूंदी, बिजोलिया, बेंगू या फिर बीकानेर। नानक भील और देवीलाल गुर्जर ये कौन से आंदोलन से संबंधित है बताइएगा। तो इसका आंसर होएगा ऑप्शन नंबर ए बूंदी आंदोलन से संबंधित है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए बूंदी आंदोलन से संबंधित है। बिजोलिया आंदोलन का संबंध निम्नलिखित में से किस व्यक्ति से नहीं है? ठीक है, किस व्यक्ति से नहीं है? गोविंद राम, विजयराम पथिक, साधु सीताराम और माणिक्यलाल वर्मा। तो इसका क्या आंसर आएगा बताइएगा।
तो इस क्वेश्चन का आंसर जानने से पहले एक छोटी सी बात, चलो इस क्वेश्चन को कर ही लेते हैं। ए आंसर दिया है, विजय सिंह पथिक आंसर दिया है, सबके अलग अलग आंसर है, तो लेट्स चेक इट। तो इसका आंसर है option number A Govind Ram, ठीक है, इनका रिलेशन नहीं है बिजोलिया आंदोलन से, गोविंद राम इसका आंसर आएगा, ठीक है। तो आप इसी तरह के बहुत सारे अनलिमिटेड क्वेश्चंस और इसके साथ साथ थ्योरी कोर्सेज आप पूरे कर सकते हैं अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे। अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। जब आप डाउनलोड करोगे और आपको सीईटी का कोर्स चाहिए, मान लीजिए अलग RO का कोर्स चाहिए और RAS एग्जाम का कोर्स चाहिए या एसआई का कोर्स चाहिए, तो ये सारी चीजें आपको प्लस पे मिलेंगी, सारे कोर्सेज मिलेंगे आपको, फ्री लाइव टेस्ट सीरीज मिलेगी, नोट्स मिलेंगे आपको और साथ में हमारी पर्सनल गाइडेंस मिलेगी। तो सीईटी और इसके लिए कौन से कोर्सेज आ रहे हैं वो मैं दिखा देती हूँ अभी आपको। तो ईओ RO का कोर्स 6 अक्टूबर से शुरू हो रहा है, ठीक है, और सीईटी का कोर्स भी आपका 6 अक्टूबर से शुरू हो रहा है। यहाँ पे मैं आपको क्या पढ़ाने वाली हूँ, करंट अफेयर्स पढ़ाने वाली हूँ। लास्ट के एक महीने में बड़े अच्छे तरीके से हम लोग कवर करेंगे। तो इन सब के लिए आज रात 12 बजे तक, 30 सितंबर रात 12 बजे तक अगर आप ज्वाइन करते हो तो आपको क्या मिलेगा, 10 की जगह 20% डिस्काउंट, और उसके लिए आपको एक कोड लगाना रहेगा। कोड है TARUNALIVE, ठीक है, मेरा नाम है तरुणा और पीछे आपको लाइव लगाना है। TARUNALIVE कोड लगा के 20% डिस्काउंट के साथ आप प्लस को ज्वाइन कर सकते हैं। फीस रहेगी 6 महीने की चौवन सौ रुपए और एक साल की सड़सठ सौ रुपए यानी साढ़े छह हजार रुपए और 2 साल की इक्यासी सौ रुपए, ठीक है। तो जो RAS तक की तैयारी कर रहे हैं वो 2 साल का Subscription ले, जो बीए फर्स्ट ईयर में है अभी, सेकंड ईयर में है अभी, ठीक है, जिन्होंने तैयारी की शुरुआत की है, जो सीईटी RO तक का सोच रहे हैं तो वो एक साल का Subscription ले लो ताकि बीच में और कोई एग्जाम भी आए तो उसकी भी तैयारी आपकी एक ही Subscription में हो जाए, ठीक है। तो आई होप सबको समझ आया होगा। कोड लगाना मत भूलिएगा TARUNALIVE। एक और बात है, ये कोड आप अनअकैडमी पे rpsc के अलावा सारी कैटेगरीज में लगा सकते हैं। अगर आपको यूपीएससी का Subscription चाहिए, नीट का चाहिए, एसएससी, बैंकिंग, कोई भी Subscription चाहिए तो सब में आप लगा पाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम चलते हैं आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। गोविंद राम जी वाला क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following is not correctly matched, कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो क्वेश्चन देख के आंसर दीजिएगा, कौन सा सही सुमेलित नहीं है बताइएगा। बेंगू से रामनारायण चौधरी, बूंदी से नैनू राम, बिजोलिया से विजय सिंह पथिक और बीकानेर आंदोलन के लिए नरोत्तम लाल जोशी। तो ये क्वेश्चन का आंसर आ ही जाएगा मुझे लग रहा है, जितना हम अभी तक पढ़ चुके हैं उसके बेसिस पे। तो इसका आंसर दे रहे हैं ज्यादातर लर्नर डी, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसको नोट कर लेना। अगला क्वेश्चन है, मानगढ़ राजस्थान के कौन से जिले में पड़ता है? ये तो मैंने ही बता दिया, इतनी बार इसी सेशन में बता दिया है। मानगढ़ राजस्थान के कौन से जिले में पड़ता है? बीकानेर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर या फिर उदयपुर, बताइएगा कौन से जिले में पड़ता है।
मानगढ़ राजस्थान के किस जिले में पड़ता है? बीकानेर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर या फिर उदयपुर? बांसवाड़ा बिल्कुल करेक्ट, ठीक है। रमा देवी जी का संबंध कौन से आंदोलन से है? बूंदी, बिजोलिया, बेंगू या फिर बीकानेर? रमा देवी जी कौन से आंदोलन से रिलेटेड है? क्वेश्चन ये पूछा गया है, तो इसका क्या आंसर होगा? हाँ, 1913 बिल्कुल सही है, ठीक है। रमा देवी जी कौन से आंदोलन से संबंधित है? तो चलिए चेक करते हैं इसका आंसर। बिजोलिया आंदोलन से संबंधित है। कौन से आंदोलन से संबंधित है? बिजोलिया आंदोलन से रिलेटेड है, ठीक है। भगत आंदोलन किससे संबंधित है? गोविंद गिरी, विजय सिंह पथिक, साधु सीताराम या फिर माणिक्यलाल वर्मा? तो ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन हो गया, कई बार कर लिया है हमने, बताइएगा। ठीक है, इसका आंसर आ गया है गोविंद गिरी, बिल्कुल करेक्ट, एकदम करेक्ट आंसर इसका है, ठीक है। अगले देखते हैं, मेव आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? मेव किसान आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? यासिन खान, गोविंद गिरी, विजय सिंह पथिक या फिर साधु सीताराम? बताइएगा इसका क्या आंसर आएगा। शाबाश, यासिन खान, गोविंद गिरी, विजय सिंह पथिक या फिर साधु सीताराम। तो इसके आंसर्स आ गए हैं सबके, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, मुझे तो लग रहा है सबने, यस, यासिन खान, ठीक है। मेव आंदोलन का संबंध किससे था? यासिन खान से। अगला क्वेश्चन है, माधो सिंह और गोविंद सिंह कौन से आंदोलन से संबंधित है? अलवर, बूंदी, बिजोलिया या फिर बेंगू? इसका क्या आंसर आएगा? माधो सिंह और गोविंद सिंह कौन से आंदोलन से संबंधित है? अलवर, बूंदी, बिजोलिया और बेंगू, ठीक है। इसके बाद जो मेरी नेक्स्ट क्लास होगी, ठीक है, कल और परसों छोड़ के 3 अक्टूबर से आएगी, ठीक है। तो प्लीज नोट कर लीजिएगा, कल और परसों का ऑफ रहेगा, 3 अक्टूबर से मेरी अगली क्लास आप लोग देख पाएंगे, ठीक है। ठीक है, इसका आंसर सबने दे दिया है, पर चेक कर लेते हैं एक बार। बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है अलवर, बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। माधो सिंह और गोविंद सिंह जी कौन से आंदोलन से? अलवर से रिलेटेड है। ये गोविंद गिरी जी नहीं पूछ रहे, गुरु गोविंद गिरी नहीं है, गोविंद सिंह के बारे में पूछ रहे हैं। राजस्थान में एक ही आंदोलन का सूत्रपात किसने किया? मोतीलाल तेजावत, गोविंद गिरी, विजय सिंह पथिक या फिर साधु सीताराम? बताइए इसका क्या आंसर होगा। आज रात को 10 बजे अगर आप और rajasthan gk के क्वेश्चंस करना चाहते हैं विद रैंकिंग, तो मेरी स्पेशल क्लास होती है अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, तो उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा रात को 10 बजे, ठीक है।
हम्म, मोतीलाल तेजावत, बिल्कुल सही, एकदम करेक्ट आंसर है मोतीलाल तेजावत जी। ठीक है, 1927 में कुंवर मदन सिंह जी के नेतृत्व में किसानों ने कहां पे आंदोलन किया? करौली, बांसवाड़ा, डूंगरपुर या फिर उदयपुर? बताइएगा इसका क्या आंसर होगा। शाबाश। हाँ, मातृकुंडिया चित्तौड़गढ़ एक ही आंदोलन, बिल्कुल करेक्ट। 1927 में कुंवर मदन सिंह जी के नेतृत्व में किसानों ने कहां पे आंदोलन किया है? करौली, बांसवाड़ा, डूंगरपुर या फिर उदयपुर? ठीक है, तो इसका आंसर देख लेते हैं, बिल्कुल करेक्ट है, एकदम सही, करौली। ठीक है, तो ये हमारे किसान आंदोलन से संबंधित क्वेश्चन थे। नेक्स्ट टॉपिक कर लेते हैं एजेंट्स और पर्सनैलिटीज के ऊपर, और फिर हम करेंगे एजेंट्स ऑफ पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन। ठीक है, तो पहले हम पर्सनैलिटीज वाला कर लेते हैं। ठीक है, अच्छे क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे जाओ या लाइव चैट में आपको पिन मिलेगा मेरा प्रोफाइल, Taruna Sharma टाइप करना, सर्च करना, आपको मेरा प्रोफाइल दिख जाएगा। मेरे प्रोफाइल पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हो, जिससे आपको लर्निंग ऐप पे मेरी जो भी स्पेशल क्लास होगी, प्लस क्लास होगी, उसका नोटिफिकेशन आप सबके पास आ जाएगा। ठीक है, तो चले अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। संत भूराभाई अलख का कार्य क्षेत्र कौन सा है? ठीक है, संत भूराभाई अलख का कार्य क्षेत्र कौन सा है? गोड़वाड़, मारवाड़, मेवाड़ या फिर बागड़? तो इसका क्या आंसर आएगा बताइए। शाबाश, इसका क्या आंसर आएगा? हाँ जी, आंसर दीजिए इसका। इसका आंसर दे दिया, सी आंसर दिया है सबने, तो चेक कर लेते हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर है मेवाड़। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राजस्थान की स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार और निर्वासित होने वाली सबसे पहली महिला राजस्थान की कौन थी? अंजना देवी चौधरी, रमा देवी, नागेंद्र बाला या फिर रतन शास्त्री? ठीक है, नागेंद्र बाला आएगा इनके नाम के पीछे। बताइए इसका क्या आंसर होगा। Good evening Jyoti, good evening. या बताइएगा इसका क्या आंसर आएगा। अंजना देवी चौधरी, रमा देवी, नागेंद्र बाला या फिर रतन चौधरी? तो इसका आंसर सबने दे दिया है अंजना देवी चौधरी, बिल्कुल 100% करेक्ट आंसर है अंजना देवी चौधरी। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राजस्थान के लोकनायक के रूप में किसको जाना जाता है? हम किसको लोकनायक कह के बुलाते हैं, ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं। मोहनलाल सुखाड़िया, हीरालाल शास्त्री, जयनारायण व्यास या फिर हरिदेव जोशी, किसको हम बुलाते हैं बताइएगा। मोहनलाल सुखाड़िया, हीरालाल शास्त्री, जयनारायण व्यास, सबको आता होगा ये क्वेश्चन क्योंकि आसान क्वेश्चन है।
हम्म, आंसर दे दिया है ऑलरेडी सारी पब्लिक ने। तो इसका आंसर है लोकनायक किसको कहलाते हैं? जय नारायण व्यास जी को हम लोग बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। इसमें उन महाराणा का नाम पूछा है जो केसरी सिंह बारहट जी की चेतावनी राज चुंगटिया सुनकर उससे इतना प्रभावित हुए कि दिल्ली दरबार जाने की अपनी यात्रा इन्होंने क्या कर दी थी, रद्द कर दी थी। और ये क्वेश्चन राजस्थान के बच्चे बच्चे को आता होता है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर इसका आएगा। महाराणा प्रताप सिंह, महाराणा श्याम सिंह, महाराणा जय सिंह या फिर महाराणा फतेह सिंह। तो सबको आता होगा ये क्वेश्चन, पक्का श्योर हूं मैं, बिल्कुल एकदम बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट, महाराणा फतेह सिंह, बिल्कुल सही। अच्छा, ये क्वेश्चन को आंसर कोई देगा? महाराणा फतेह सिंह दिल्ली दरबार में जो जा रहे थे, किसके राज तिलक में जा रहे थे? कौन से ब्रिटिश राजा के राज तिलक में जा रहे थे? ये क्वेश्चन और पूछती हूं मैं, इसका और आंसर दीजिए। शाबाश, चलो बताओ, क्योंकि इससे पहले सीरीज में मैंने करवाया है ये क्वेश्चन। किसके राज तिलक पे जा रहे थे? दिल्ली दरबार में किसका राज तिलक हो रहा था? हाँ बिल्कुल करेक्ट, एकदम करेक्ट। इसका आंसर आएगा एडवर्ड सप्तम। जिनको नहीं आता है नोट कर लो, एडवर्ड सप्तम, ठीक है, सेवेंथ नंबर के एडवर्ड सप्तम के राज तिलक में जा रहे, जाने वाले थे महाराणा फतेह सिंह जी, ठीक है। हम्म, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, वीर भारत सभा के संस्थापक कौन है? ठीक है, सागरमल गोपा जी, अर्जुन लाल सेठी, विजय सिंह पथिक या फिर केसरी सिंह, बताइएगा इसका क्या आंसर होगा। वीर भारत सभा के संस्थापक, फाउंडर कौन है, ये क्वेश्चन हमसे पूछा है। तो सी आंसर दिया है इसका, विजय सिंह पथिक, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। कौन है? विजय सिंह पथिक जी इसके संस्थापक हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, राजस्थान के महान स्वतंत्रता सेवानी, सेनानी जो है सागरमल गोपा जी कहाँ के रहने वाले थे? ये भी सबको पता होगा, अजमेर, जयपुर, जैसलमेर या फिर जोधपुर। इसका क्या आंसर आएगा बताइएगा। जैसलमेर के, बिल्कुल सही, ठीक है। और सागरमल गोपा जी की पुस्तक का नाम क्या है जो इन्होंने जैसलमेर के क्रूर शासन के खिलाफ लिखी थी? उसका नाम है गुंडा राज। क्या नाम है? गुंडा राज, ठीक है। तो जिससे नाराज होकर सागरमल गोपा जी को यहाँ से मतलब इनको निकाल भी दिया गया था, बाद में इनको जैसलमेर की जेल में भी रखा गया, बहुत इनका टॉर्चर भी किया गया काफी ज्यादा, ठीक है, और इनको जिंदा जला दिया गया था सागरमल गोपा जी, ठीक है। केसरी सिंह बारहट जी का जन्म स्थान कौन सा है? केसरी सिंह बारहट जी का जन्म स्थान कौन सा है? नसीराबाद, खरवा, मंडलगढ़ या फिर शाहपुरा? बताओ, शाबाश।
हाँ, इनकी बुक थी गुंडा राज, बिल्कुल करेक्ट। तो इसका क्या आंसर आएगा बताइए। पूजा आ गए हो, हेलो पूजा, दीपक, कौन कौन है, मनीषा, देवपुरा, शाहपुरा, भीलवाड़ा। तो चलिए चेक कर लेते हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर है शाहपुरा भीलवाड़ा। ठीक है, शाहपुरा भीलवाड़ा में जो है हमारे केसरी सिंह बारहट जी का जन्म स्थान हुआ था। ठीक है, हम्म। उसके बाद है महंत प्यारेलाल हत्याकांड के अंदर किसको दोषी ठहराया गया था? प्रताप सिंह बारहट जी को, जोरावर सिंह बारहट जी को, केसरी सिंह बारहट जी को, या फिर किसी को भी नहीं। महंत प्यारेलाल हत्याकांड में किसको दोषी ठहराया गया था? तो इसका क्या आंसर होगा बताइए। तो इसका आंसर आएगा केसरी सिंह बारहट जी को। ठीक है, option number C Kesari Singh Barhat ji को इसमें दोषी ठहराया गया था। ठीक है, पोपा बाई की पोल ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? मथुरा दास माथुर, आनंद राज सुराणा, जय नारायण व्यास या फिर भंवरलाल सर्राफ जी के द्वारा लिखी गई है। ये मैंने पहले भी करवाया है, पोपा बाई की पोल ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है, हम ये बुक क्वेश्चन पहले भी कर चुके हैं। शाबाश, आंसर दो, सभी आंसर्स दो, जिनको नहीं आता नॉट एप्लीकेबल या स्किप लिख दो, ठीक है, या पास भी आप लिख सकते हो जिनको नहीं आता। तो इसका आंसर आ गया option number C Jai Narayan Vyas. बिल्कुल, कौन सी बुक लिखी है इन्होंने? पोपा बाई की पोल। ठीक है, तो ये बुक इनके द्वारा लिखी गई है। इन्हें हम और किस नाम से, कौन सी उपाधि से, प्यार से लोग क्या बुलाते हैं? लोकनायक कह के बुलाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों को मुल्क रा मीठा ठग, मीठे ठग कहते हैं ना, मीठी छोरी से कोई आपसे मीठी मीठी बातें कर रहा है और आपको ठगे जा रहा है, ठगे जा रहा है, आपको पता भी नहीं चल रहा। तो अंग्रेजों को मुल्क रा मीठा ठग किसने कहा था? नाथू सिंह महरिया जी ने, बांकी दास ने, शंकरदान सामौर ने, या फिर किसी ने भी नहीं? तो इसका क्या आंसर होने वाला है बताओ। हाँ, स्किप ऐसे लिख दिया करो, हाँ नहीं आता तो स्किप लिखो, एटलीस्ट मुझे पता तो चले ना कि आता है या नहीं आता है, ठीक है ना। ठीक है, तो आंसर क्या दिया इसका मैं देख नहीं पाई, बी लिखा है सबने, बांकी दास। तो इसका आंसर है शंकरदान सामोर, इसको याद कर लीजिए। तो कुछ कुछ बच्चों ने सी भी आंसर दिया है, तो करेक्ट आंसर नोट कर लो सब लोग। ठीक है, अंग्रेजों को मुल्क रा मीठा ठग किसने कहा था? शंकरदान सामोर जी के द्वारा कहा गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन से व्यक्ति डाबी में शहीद हुए थे? डाबी हत्याकांड के अंदर शहीद हुए थे? नानक भील, अर्जुन लाल सेठी, जोरावर सिंह या फिर कालीबाई भील, बताइए। शाबाश, इसका क्या आंसर आएगा?
डाबी हत्याकांड में कौन कौन शहीद हुए थे? हाँ, तो इसका आंसर दिया है नानक भाई भील, ठीक है, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है, नानक जी भील इसमें शहीद हुए थे। और कालीबाई भील तो सबको पता होगा, रास्तापाल हत्याकांड, ठीक है, किसमें? रास्तापाल हत्याकांड में। रास्तापाल हत्याकांड कहाँ पे हुआ था ये भी सबको पता होगा, डूंगरपुर के अंदर, ठीक है, डूंगरपुर के अंदर ये हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सागरमल गोपा जी को देशद्रोह के मामले में कितने साल के कठोर कारावास की सजा सुनाई गई थी? छह साल, पांच साल, चार साल या फिर दस साल? तो इसका क्या आंसर होगा बताइए, इसका क्या आंसर आएगा? छह दिया है आंसर सबने, छह साल, बिल्कुल करेक्ट, एकदम करेक्ट आंसर दिया है छह साल। रास्तापाल सत्याग्रह किस से संबंधित है? तो अभी तो आंसर बताया, फौरन से पहले आंसर आ जाना चाहिए इसका, है ना, बता ही दिया मैंने, पहले ही आंसर इसका दे दिया और इसका आंसर सबको आता भी होगा। तो इसका क्या आंसर होगा? हम्म, कालीबाई भील, रमाबाई, अंजना देवी चौधरी या फिर मीराबाई। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, Kalibai Bhil, तेरह वर्ष की आयु में, बिल्कुल करेक्ट। तो आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। शाबाश, वेरी गुड। केसरी सिंह बारहट जी ने मेवाड़ के महाराणा को चेतावनी राज चुंगटिया में तेरह सोरठे सुनाए थे। कितने सोरठे सुनाए थे? तेरह सोरठे सुनाए थे। तो तेरह सोरठे सुनाकर उन्होंने कौन सी भाषा में सुनाए थे, ये क्वेश्चन पूछा गया है। डिंगल में, पिंगल में, संस्कृत में या फिर हिंदी में? डिंगल, पिंगल, संस्कृत, हिंदी, बताओ किसमें सुनाए थे, ये क्वेश्चन पूछा गया है। शाबाश, बताओ बताओ बताओ, गेस करो। डिंगल, पिंगल, संस्कृत, हिंदी। चेक कर लेते हैं, इसका आंसर है डिंगल, ठीक है। तो ये देखो राजस्थान जो है अपना, ठीक है, पश्चिमी राजस्थान में साहित्य की कौन सी भाषा शैली चलती है? डिंगल चलती है। चारण लिटरेचर ज्यादातर आपको डिंगल में मिलेगा। पूर्वी राजस्थान में कौन सी चलती है? पिंगल चलती है, ठीक है। तो ठीक है, ये पॉइंट भी आपसे पूछा जाता है, क्वेश्चन आता है एग्जाम में, डिंगल और पिंगल क्या है? तो डिंगल और पिंगल याद करना साहित्य को लिखने की शैलियां हैं, ठीक है। तो शैली वर्ड इसमें याद रखना, इसमें क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है।
अर्जुन लाल सेठी जी ने 1905 में वर्धमान पाठशाला की स्थापना किस स्थान पर की थी? जयपुर, जोधपुर, अजमेर या फिर उदयपुर? इसका क्या आंसर आएगा? किस स्थान पर इन्होंने की थी? अर्जुन लाल सेठी जी ने 1905 में वर्धमान पाठशाला की स्थापना किस स्थान पर की थी? तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, अर्जुन लाल सेठी जी की कर्म भूमि पे भी क्वेश्चन आ जाता है। हाँ, तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा जयपुर। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यानी कि जयपुर। तो चले अगले क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। आई होप सब लोग लाइक कर रहे हो, शेयर भी कर रहे हो वीडियो को, ठीक है। हाँ, तो ये तो अभी अभी पढ़ा भी है हमने। कौन से व्यक्ति महंत प्यारेलाल हत्याकांड से, अच्छा अलग क्वेश्चन है, संबंधित नहीं थे। क्वेश्चन क्या है? अलग क्वेश्चन है, संबंधित नहीं थे। रामकरण जी, मोहनलाल जोशी, केसरी सिंह बारहट या फिर सोमदत्त लहरी। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। कौन से महंत प्यारेलाल हत्याकांड से संबंधित नहीं थे? रामकरण, मोहनलाल जोशी, केसरी सिंह बारहट या फिर सोमदत्त लहरी। तो इसका क्या आंसर आएगा? तो इसका आंसर चेक कर लेते हैं हम लोग। तो इसका आंसर है option number B, Mohanlal Jalori, Mohanlal Jalori. ठीक है, मैंने जोशी गलती से बोल दिया, सॉरी, मोहनलाल जालोरी इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, हाँ। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जेंटलमैन समझौते से कौन संबंधित थे? किसने किया था जेंटलमैन समझौता? हीरालाल शास्त्री, जयनारायण व्यास, प्रताप सिंह और फतेह सिंह। और ये किस चीज से संबंधित था, ये भी कर लेंगे अभी। बताइए इसका क्या आंसर होगा? जेंटलमैन समझौते से कौन व्यक्ति संबंधित थे? हीरालाल शास्त्री, जयनारायण व्यास, प्रताप सिंह, फतेह सिंह। तो इसका आंसर आ जाएगा हीरालाल शास्त्री जी। इन्होंने समझौता किया था। जेंटलमैन समझौता क्या था कि जो जयपुर का प्रजामंडल है वो भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लेगा। जयपुर का प्रजामंडल भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लेगा, ठीक है। तो फिर इससे जयपुर का प्रजामंडल का एक वर्ग जो है, जिसमें मेनली थे दौलतमल भंडारी जी, वो अलग हो गए थे और उन्होंने बना लिया था आजाद मोर्चा। उन्होंने क्या बना लिया था? आजाद मोर्चा। इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में पार्टिसिपेट किया था। फिर बाद में जवाहरलाल नेहरू जी के कहने पे आजाद मोर्चा वापस से जयपुर प्रजामंडल में मिला दिया गया था, ठीक है। तो ये आप याद कर सकते हो, ठीक है। तो यही डिटेल्स लिखी हुई है जो मैंने आपको बताया। 17 सितंबर 1942 को ये जेंटलमैन समझौता जो है साइन हुआ था। जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष हीरालाल शास्त्री जी और जयपुर, जयपुर रियासत के जो प्रधानमंत्री थे मिर्जा इस्माइल, इन दोनों के बीच में हुआ था। इस पे RAS मेंस में एक बार जो है दो नंबर का क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है, ठीक है। तो इसके अंदर डिसाइड किया गया था कि जयपुर प्रजामंडल जो है वो क्विट इंडिया मूवमेंट यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लेगा, ठीक है। ये सबको आता है, आई होप सबको आता होगा। हम्म, आगे कर लेते हैं। बागड़ के गांधी कौन से जिले के थे? डूंगरपुर, उदयपुर, सिरोही या फिर जालोर। बागड़ के गांधी कौन से जिले से संबंधित है? ये नहीं पूछ रहे बागड़ के गांधी किसको कहते हैं, ये नहीं इन्होंने हमसे पूछा है, ठीक है। डूंगरपुर, उदयपुर, सिरोही या फिर जालोर, बताइएगा। तो डूंगरपुर बिल्कुल सही, नाम भी बता दो, शाबाश। भोगीलाल पांड्या जी, भोगीलाल पांड्या जी को बागड़ के गांधी कहा जाता है। इन्होंने जो है बैकवर्ड, जो पिछड़े हुए आदिवासी थे समाज, हरिजन समाज बागड़ के अंदर, उनके अपलिफ्टमेंट यानी कि उनके उत्थान के लिए इन्होंने कार्य किए हैं, ठीक है। महात्मा गांधी के पुत्र के रूप में कौन फेमस है? ठीक है, जमनालाल बजाज, जयनारायण शास्त्री, जयनारायण व्यास, हीरालाल शास्त्री या फिर गोपीलाल यादव। महात्मा गांधी के पुत्र के रूप में कौन फेमस है, किसे हम मेनली जानते हैं? इसका क्या आंसर आएगा? तो जमनालाल बजाज महात्मा गांधी जी के पांचवें बेटे के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। इन्होंने तिलक स्वराज कोष में कितनी राशि दी थी? तिलक स्वराज कोष में कितनी राशि दान में दी थी इन्होंने? एक लाख रुपए, एक लाख रुपए, ठीक है। और मुस्लिम लीग में कितने दिए थे? ग्यारह हजार रुपए, ठीक है। मुस्लिम लीग में कितने दिए थे? ग्यारह हजार रुपए। उसके बाद जो है इनको अखिल भारतीय कांग्रेस एक समिति का मेंबर भी बनाया गया था। हम्म, ठीक है, क्लियर है सबको? ठीक है, चले अगला क्वेश्चन करते हैं। सुभाष चंद्र बोस जी जोधपुर कब आए थे? 1938 में, 1935 में, 1940 में या फिर 1951 में? इसका आंसर दीजिएगा। सुभाष चंद्र बोस जी जोधपुर कब आए थे? 35 में? नहीं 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 पता। अच्छा, 1938 में ये हरिपुरा अधिवेशन हुआ था ना कांग्रेस का, उस टाइम पे आए थे। तो याद करो, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था 1938, ठीक है, हरिपुरा में हुआ था, ठीक है। तो एक तो इससे रिलेटेड याद कर लो, उस टाइम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? सुभाष चंद्र बोस जी। तभी जो है सुभाष चंद्र बोस जी कहाँ पे आए थे? जोधपुर आए थे और इन्होंने जोधपुर की जनता से संगठनात्मक, संगठनात्मक आंदोलन करने की अपील की थी कि संगठन के रूप में आंदोलन यहाँ पे चलाया जाना चाहिए, ठीक है। संगठनात्मक आंदोलन की अपील इन्होंने की थी, सबको बुलाया था। तो इसी के बाद 1938 के बाद ही राजस्थान में बड़े स्तर पे, बड़े स्तर पे प्रजामंडल आंदोलन बनाए गए, ठीक है, और जन आंदोलन शुरू किया गया, मतलब बड़े स्तर पे, ठीक है, प्रजामंडल आंदोलन जो है ज्यादा नंबर में बनने शुरू हो गए। तो मेनली प्रजामंडल आंदोलन की शुरुआत कब से मानी जाती है? 1938 से ही मानी जाती है, याद कर लोगे, ठीक है। जिसका सही है बहुत ही बढ़िया, शाबाश, वेरी गुड। तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए 1938, ठीक है। तो ये सारा डिटेल आप लोग नोट कर सकते हो, कभी भी क्वेश्चन में पूछा जा सकता है आपसे। फिर जो है कौन से व्यक्ति का नाम और उनका कार्य क्षेत्र सुमेलित नहीं है, सही सुमेलित नहीं है, तो इसमें दिए गए हैं बालमुकुंद बिस्सा जी उदयपुर से, जयनारायण व्यास जी जोधपुर, रघुवर दयाल गोयल बीकानेर और हीरा लाल शास्त्री जी जयपुर। तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है, ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया है। तो इसका क्या आंसर आएगा बताइएगा, शाबाश। तो इसका क्या आंसर होगा? बालमुकुंद बिस्सा, पीपला गांव डिडवाना। चलिए इसको चेक कर लेते हैं, बिल्कुल सही है। बालमुकुंद बिस्सा जी का जो रिलेशनशिप है वो उदयपुर से नहीं था, ठीक है। बालमुकुंद बिस्सा जी का रिलेशनशिप कहाँ से है? जोधपुर से है, ये आप याद कर सकते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है, जेल से रिलेटेड पूछे गए हैं। अर्जुन लाल सेठी जी को कौन सी जेल में भेजा गया आंदोलन के समय? बेलूर जेल में। केसरी सिंह बारहट जी को हजारीबाग जेल में, विजय सिंह पथिक जी को टोडगढ़ जेल में। या फिर डी ऑप्शन है बच्चों कि सारे ही सही हैं, सभी सही हैं, डी ऑप्शन हमारा ये है। तो इसका क्या आंसर होगा बताइए, शाबाश।
चेक कर लेते हैं। इसका आंसर है all of the above are correct, सारे के सारे बिल्कुल सही हैं, एक भी गलत नहीं है। तो इनको याद कर लेना, अगली बार क्वेश्चन वैसे ही पूछ सकते हैं आपसे कि अर्जुन लाल सेठी जी को कौन सी जेल में रखा गया, केसरी सिंह जी को किस में रखा गया, विजय सिंह जी को किस में रखा गया। तो अर्जुन लाल सेठी जी को बेलूर, केसरी सिंह जी को हजारीबाग, विजय सिंह पथिक जी को टोडगढ़ जेल के अंदर रखा गया। ठीक है, तो कभी भी ये क्वेश्चन इस तरीके से भी आपसे पूछ सकते हैं। स्वामी केशवानंद जी का जन्म कौन से जिले में हुआ था? सीकर में, चुरू में, नागौर में या फिर जयपुर में? सीकर, चुरू, नागौर या फिर जयपुर। तो इसका क्या आंसर आएगा? क्लास आपकी होगी सिक्स थर्टी तक, ठीक है, फोर्टी फाइव मिनट्स की और होगी, ठीक है, सिक्स थर्टी तक, साढ़े छह बजे तक आप लोगों की क्लास होएगी आज। सीकर, चुरू, नागौर या फिर जयपुर। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। सीकर दिया है, इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, स्वामी केशवानंद जी का संबंध कौन से जिले से है? सीकर से है। ठीक है, जयपुर फुट के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? Doctor P K Sethi, doctor P K Agarwal, doctor Ashok या फिर कोई भी नहीं। जयपुर फुट के जनक के रूप में किसको जाना जाता है, बताइएगा। हाँ जी, तो इसका क्या आंसर होगा? ठीक है, इसका आंसर है option number A, doctor P K Sethi, बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, इसके लिए इन्हें बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं, जो जो अवार्ड मिले हैं वो भी याद कर लेना, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एक संदेश है, मनुष्य सबसे पहले इंसान है, हिंदू मुस्लिम बाद में है। तो ये एक स्टेटमेंट जो है, ये संदेश किसके द्वारा दिया गया है? आचार्य तुलसी, कविराज श्यामलदास, कोमल कोठारी या फिर कन्हैया लाल सेठिया जी, किसके द्वारा दिया गया है, बताइएगा। हाँ जी, तो चेक कर लेते हैं इसका आंसर आचार्य तुलसी जी के द्वारा दिया गया है, बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, आचार्य तुलसी जी के द्वारा दिया गया है। मनुष्य पहले इंसान है, हिंदू और मुस्लिम, हिंदू या मुस्लिम वो बाद में है। बागड़ की मीरा के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। गवरीबाई, पन्नाधाय, राणाबाई और करमवती, सबको आता होगा। बागड़ की मीरा के रूप में कौन प्रसिद्ध है, बताइए। गवरीबाई, बिल्कुल सही। इसका आंसर क्या हो जाएगा? गवरीबाई। ठीक है, गवरीबाई कहाँ पे रहती थी? डूंगरपुर के अंदर। ठीक है, इनका जन्म कौन से परिवार में हुआ था? नागर ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म हुआ था। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। इनका जन्म कौन से परिवार में हुआ था? नागर ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। परमवीर चक्र से सम्मानित होने वाले पहले राजस्थानी व्यक्ति कौन है? पीरू सिंह जी, शैतान सिंह, वीरेंद्र सिंह या फिर वेद प्रकाश। परमवीर चक्र से सम्मानित होने वाले पहले।
तो इसका क्या आंसर आएगा? पीरू सिंह, शैतान सिंह, वीरेंद्र सिंह, सबने आंसर दे दिया है ऑप्शन नंबर ए। तो चले चेक करते हैं, इसका आंसर है पीरू सिंह। ठीक है, इसका आंसर क्या है? पीरू सिंह इसका आंसर है। कर्पूर चंद कुलिश जी का संबंध कौन से जिले से है? ये मैंने टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ भी याद करवाया था। टोंक, जयपुर, जोधपुर या फिर उदयपुर। कर्पूर चंद कुलिश जी का जन्म कौन से जिले से संबंधित है बताइए। तो इसका क्या आंसर आएगा? टोंक, जयपुर, जोधपुर और उदयपुर। तो इसका आंसर है टोंक। ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है टोंक। ठीक है, तो ये हमारे पर्सनैलिटीज के कुछ क्वेश्चंस हो गए। एक और क्वेश्चंस मैं आपको करा रही हूँ, एजेंट्स और पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस। ठीक है, तो आप लोग अगर जो है कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं अनअकैडमी प्लस पे, ठीक है, तो सीईटी का और ये हमारा क्या कहते हैं RO के कोर्सेज लाइव हो चुके हैं और ये सारे कोर्सेज आप एक ही Subscription के अंदर हासिल कर सकते हैं। अगर आप आज रात 12 बजे तक Subscription लेते हैं तो आपको कितना 20% डिस्काउंट आपको मिलेगा। ठीक है, तो उसके लिए आप कोड लगा लेना TARUNALIVE। रेफरल कोड क्या हो जाएगा? TARUNALIVE। ठीक है, और अगर कोई पूछना चाहते हो तो आप मुझसे क्वेश्चन इसी सेशन में पूछ सकते हो। ठीक है, तो चले आगे मैं आपको बता देती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं हम लोग पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड, संबंधित। ठीक है, चले, राजस्थान के स्वतंत्रता संग्राम का भामाशाह किसको कहा जाता है? विजय सिंह पथिक, दामोदर दास राठी, अर्जुन लाल सेठी या फिर जय नारायण व्यास। राजस्थान के स्वतंत्रता आंदोलन का भामाशाह किसको कहा जाता है? तो इसका क्या आंसर होगा बताइएगा। ठीक है, इसका आंसर दे दिया है सबने, बिल्कुल सही आंसर है दामोदर दास राठी। ठीक है, दामोदर दास राठी। जब आप लर्निंग ऐप पे जाओगे ना तो आप taruna sharma सर्च करोगे, आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा, नीचे यहाँ पे फॉलो करने का ऑप्शन होगा तो आप मुझे फॉलो कर सकते हो ताकि आपको लर्निंग ऐप पे जो भी मेरी फ्री और प्लस क्लासेस होती है उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दामोदर दास राठी। ठीक है, दामोदर दास राठी जी का जन्म अठारह सौ चौरासी में पोखरण जैसलमेर के अंदर हुआ था। इन्होंने 1916 में ब्यावर में होम रूल लीग की स्थापना की थी। ठीक है, 1916 में ब्यावर में होम रूल लीग की स्थापना इन्होंने की थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राज्य की निष्ठुरता, राज्य की निष्ठुरता, राज्य सरकार की निष्ठुरता और जेल में अन्याय के खिलाफ भूख हड़ताल के कारण मारवाड़ लोक परिषद के किस नेता की मृत्यु 19 जून 1942 को हो गई थी? बालमुकुंद बिस्सा, रणछोड़दास गट्टानी, भंवरलाल शर्मा और आनंद राज सुराना। बताइए तो इसका क्या आंसर आएगा, बताइएगा। शाबाश। कौन कौन लर्नर्स प्रेजेंट है क्लास में? ठीक है, तो इसका आंसर दिया है बाल मुकुंद बिस्सा। तो इसका आंसर 100% करेक्ट दिया आप सबने, बाल मुकुंद बिस्सा। ठीक है, तो याद कर लेना, मारवाड़ लोक परिषद के किस नेता की मृत्यु भूख हड़ताल के खिलाफ हो गई थी? 19 जून 1942 को बाल मुकुंद बिस्सा जी की मृत्यु हो गई थी। ठीक है, बागड़ का गांधी और आदिवासियों का मसीहा किसको कहा जाता है? रामनारायण चौधरी, भोगीलाल पांड्या, गोकुल भाई भट्ट, माणिक्यलाल वर्मा। तो ये क्वेश्चन तो हमने अभी अभी किया है, है ना। तो आई होप आप सब वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर रहे होंगे। ठीक है, तो कर लीजिएगा। हेलो अंजू, किरण, कौन कौन लर्नर्स हैं? जेपी सिंह राठौड़, रोहित कुमार, मोनी रॉय, किरण, रजत, बाकी सब भी आंसर्स दो ना, दो चार लर्नर्स ही आंसर नहीं दो, बाकी सब भी आंसर दो। नहीं आता तो स्किप लिखो या नॉट एप्लीकेबल लिखो ताकि पता चले कि नहीं आता है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Bhogilal Pandya ji. ठीक है, भोगीलाल पांड्या जी। रास बिहारी बोस ने राजस्थान में सशस्त्र सशस्त्र क्रांतिकारी दल का संपूर्ण दायित्व किसको सौंप दिया था? किससे बहुत ज्यादा इंप्रेस थे, प्रभावित थे ये? अर्जुनलाल सेठी, प्रताप सिंह बारहट, केसरी सिंह बारहट, और उनकी वीरता के ऊपर इनको पूरा काबिलियत के ऊपर कॉन्फिडेंस भी था, रास बिहारी बोस जी। rpsc एसआई, अच्छा आप भी हो, ठीक है, <laughs> आपका भी नाम ले दिया। rpsc एसआई पूजा, ठीक है, रेखा कुमारी, अभिषेक। अब आंसर नाम दे रहे हो ना आप लोग, तभी मुझे पता चलेगा कौन कौन लर्नर्स क्लास में है, मुझे कैसे पता चलेगा जब तक आप आंसर नहीं दोगे। ठीक है, तो इसका आंसर दिया है option number C, Kesari Singh Barhat. ठीक है, तो इसका आंसर तो अर्जुन लाल सेठी है, सी क्यों दे रहे हो सब लोग? तो इसका आंसर है एक ही का सही है, एक दो का सही है, जिनका सही है वेरी गुड, अर्जुन लाल सेठी। ठीक है, इसका आंसर क्या आएगा? अर्जुन लाल सेठी। हाँ, केसरी सिंह जी ने क्रांतिकारी दल का गठन कहाँ पे किया था? केसरी सिंह बारहट जी ने ब्यावर में, कोटा में, भीलवाड़ा में या फिर अजमेर में, कहाँ पे किया था? केसरी सिंह जी ने क्रांतिकारी दल का गठन कहाँ पे किया था, बताइए।
मैथ्स से हो, चलो जो भी जहां से भी है बहुत ही बढ़िया है। केसरी सिंह जी ने क्रांतिकारी दल का गठन, इसका आंसर सी आया है सबका, तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए ब्यावर यानी कि अजमेर। इसका आंसर क्या आएगा? ब्यावर यानी कि अजमेर इसका आंसर आएगा। ठीक है, सबके अलग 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 आंसर्स आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, जैसलमेर के किस शासक ने सागरमल गोपा जी को जेल में कैद करके बहुत सारी शारीरिक और मानसिक यातनाएं दी थी जिससे कि उनकी मृत्यु हुई हो गई? महारावल का नाम पूछ रहे हैं, जवाहर सिंह, सावल सिंह, भीम सिंह या फिर उदयभान सिंह। तो जैसलमेर के राजा का नाम यहां से पूछ रहे हैं, बताइएगा इसका क्या आंसर होगा। तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा option number A Maharawal Jawahar Singh. तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? Option number A Maharawal Jawahar Singh. Sagarmal Gopa ji ने जो बुक्स लिखी थी, एक बुक का नाम है गुंडा राज और एक बुक का नाम है आजादी के दीवाने। सागरमल गोपा जी ने कौन कौन सी बुक्स लिखी थी? आजादी के दीवाने और गुंडा राज बुक्स इन्होंने लिखी थी। ठीक है, अर्जुन लाल सेठी जी ने राज्य सेवा को ठुकरा दिया था, क्यों? क्या रीजन है? वो वकालत करना चाहते थे, उनकी रुचि धर्म प्रचार में थी, वे अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालना चाहते थे या उनकी रुचि व्यापार में थी? तो बड़ा ही आसान क्वेश्चन है क्योंकि ऑप्शंस बहुत क्लियर दिए गए हैं इसमें। बताइए, ऑप्शंस बहुत जो है वो इसमें वो दिए गए हैं, क्लियर कट दिए गए, मतलब आप आंसर निकाल सकते हो। हाँ, तो इसका आंसर चेक कर लेते हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो कि लगभग लगभग सारे हमारे लर्नर्स का सही है। वे अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालना चाहते थे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन कुछ ऐसे होते हैं जो आप कॉमन सेंस से भी सॉल्व कर सकते हो। बीकानेर में आजादी के आंदोलन के जनक जिन्होंने दुधवा खरा आंदोलन जो हुआ था उसका नेतृत्व किया था, वैद्य मध्य राम जी, चंदनमल बाहड़, बीरबल सिंह या फिर सुमनेश जोशी। तो दुधवा खरा आंदोलन के नेता कौन थे, ये क्वेश्चन इनडायरेक्टली पूछना चाह रहे हैं, बताओ। शाबाश, तो इसका क्या आंसर होगा? तो इसका आंसर आ गया है ऑलमोस्ट, कोई ए दे रहा है कोई सी दे रहा है, तो चलिए चेक कर लेते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है वैद्य मध्य राम जी, जिन्होंने बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना की थी। कब की थी बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना, बताइएगा? 1936 में। ठीक है, कहां पर की थी? राजस्थान के बाहर हुई थी। कहां पर? कोलकाता के अंदर। ठीक है, तो ये कुछ पॉइंट्स है जो आप याद रख लीजिएगा।
अर्जुन लाल सेठी जी ने जयपुर के अंदर जैन शिक्षा समिति की स्थापना कौन से वर्ष में की थी? अर्जुन लाल सेठी जी ने वर्धमान स्कूल भी खुलवाए थे जयपुर में, और इन्होंने जैन शिक्षा समिति की स्थापना कब की थी? 1930, 1910, 29 या फिर 1908। तो इसका क्या आंसर होगा बताइए। हाँ, 1936 बिल्कुल सही आंसर दिया है, बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर दिया है। बताइएगा इसका क्या आंसर होगा। तो चलिए चेक कर लेते हैं। इसका आंसर है 1908 ईस्वी के अंदर। ठीक है, तो इसको याद कर लीजिएगा, जैन शिक्षा समिति की स्थापना कब हुई थी? 1908 में। अलवर के अंदर जन जागृति के प्रेरक पंडित हरिनारायण जी ने कौन से संघ की स्थापना की थी? अस्पृश्यता निवारण संघ, वाल्मीकि संघ, आदिवासी संघ या फिर ऑल ऑफ द अबव, यानी कि उपरोक्त सभी। तो इसका क्या आंसर होगा बताइएगा। शाबाश, इसका क्या आंसर होएगा? हम्म, तो इसका आंसर चेक कर लेते हैं। तो इसका आंसर है ऑल ऑफ द अबव। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। अलवर में जन जागृति के प्रेरक पंडित हरिनारायण शर्मा जी ने <clears throat> कौन से संघ की स्थापना की थी? तो तीन चार संघ हैं, तीन है अस्पृश्यता निवारण संघ, वाल्मीकि संघ और आदिवासी संघ। ठीक है, तो इसका आंसर याद कर लीजिए, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर आएगा। किस स्वतंत्रता सेनानी ने अपना पूरा परिवार मातृभूमि के लिए समर्पित कर दिया? केसरी सिंह बारहट, विजय सिंह पथिक, जयनारायण व्यास, अर्जुन लाल सेठी। बड़ा आसान क्वेश्चन है, है ना, सबको पता होगा। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, सबको पता होगा। शाबाश, बताइए। जिनका पूरा परिवार, बेटे, भाई, चाचा, सब सब जो है स्वतंत्रता के लिए आंदोलन में थे, इन्वॉल्व थे। हाँ, तो इसका आंसर क्या आएगा? केसरी सिंह बारहट जी। ठीक है, प्रताप सिंह बारहट, जोरावर सिंह बारहट, सबको नाम पता ही होंगे, है ना। हाँ, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में राजनीतिक चेतना को जन्म देने वाले सर्वप्रथम व्यक्ति कौन थे? विजय सिंह पथिक, सहसमल बोहरा, अर्जुन लाल सेठी या फिर सेठ दामोदर दास। तो इसका आंसर दीजिएगा। स्लाइड से हट रही हूँ एक मिनट के लिए, एक मिनट देना बस, अभी ज्वाइन कर रही हूँ मैं। आई होप सबका आंसर आ गया होगा।
हम्म, तो आ गया है सबका आंसर। ये यही हूँ मैं, कहीं नहीं गई, सॉरी। हाँ, तो इसका आंसर जो है अर्जुन लाल सेठी, बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, मैं ये सोच रही थी कि इसके बाद कौन सा टॉपिक आपको एमसीक्यूज का कराना है, वो देख रही थी बस। ठीक है, तो कहीं नहीं गई, यही हूँ। गोकुल भाई भट्ट जी के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, असत्य है? राजस्थान कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं गोकुल भाई भट्ट, ऐसा बोल रहे हैं। 1980 में जमनालाल बजाज पुरस्कार इनको दिया गया। इन्होंने राज्य में मद्य निषेध के क्षेत्र में महत्वपूर्ण काम किया, मद्य निषेध यानी शराब निषेध, और इन्हें राजस्थान का गांधी भी कहा जाता है। तो इसका क्या आंसर आएगा, कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, हाँ बताइए, शाबाश, इसका क्या आंसर आएगा? अभी पहले ये कर लेते हैं, अगर ये फिनिश हो जाएगा तो ठीक है, और नहीं तो फिर हम अगला क्वेश्चन कर, अगला टॉपिक डायनेस्टीज पे कराऊंगी मैं आपको, राजवंश, ठीक है, डायनेस्टीज पे करेंगे। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो इन्हें जमनालाल बजाज पुरस्कार नहीं, गोकुल भाई भट्ट जी को 1971 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। तो गलत स्टेटमेंट कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी गलत स्टेटमेंट है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अश्वघोषकृत बुद्ध चरित्र का हिंदी अनुवाद करने वाले और कवि राजा श्यामल दास जी की जीवनी लिखने वाले राइटर कौन है, उसके रचयिता कौन है? माणिक्यलाल वर्मा जी, अर्जुन लाल सेठी, केसरी सिंह बारहट या फिर जय नारायण व्यास। बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है और यूनिक क्वेश्चन है, तो इसका क्या आंसर होगा बताइए, शाबाश। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो। रात को 10 बजे अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे मेरी फ्री लाइव क्लास होती है, gk test series होती है, जिसके अंदर आपको बकायदा रैंक भी पता चलता है, तो उसको भी ज्वाइन कीजिएगा। और प्लस क्लासेस के लिए TARUNALIVE कोड लगा लेना, आपको 20% डिस्काउंट इसमें मिल जाएगा आज रात 12 बजे तक सब्सक्राइब करने पर। ठीक है, तो आंसर दिया है सबके मिक्स्ड आंसर्स है इसमें, तो इसका आंसर है option number C, Kesari Singh Barhat ji ने। ठीक है, बुद्ध चरित्र का हिंदी में अनुवाद किया। बुद्ध चरित्र किसके द्वारा लिखी गई है? अश्वघोष जी के द्वारा लिखी गई है। इसका हिंदी में अनुवाद और कवि राजा श्यामल दास जी की जीवन पर जो बुक लिखी है वो किसने? केसरी सिंह बारहट जी ने लिखी है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला शब्द है केसरी सिंह बारहट जी के द्वारा चेतावनी रा चुंगठिया जो लिखा गया था डिंगल भाषा के अंदर, इसमें कितने सोरठे थे। नहीं सॉरी, ये क्वेश्चन मैंने आंसर ही दे दिया, मुझे लग रहा है झंडू बाम हो गया है। तो बताओ इसका क्या आंसर होगा, बताइए, गड़बड़ हो गई है, सॉरी। हाँ, इसका क्या आंसर होगा? इसमें तेरह सोरठे थे, ठीक है। क्वेश्चन ये पूछना चाह रहे हैं वो सोरठे थे, महाकाव्य था, निबंध था या कहानी संग्रह था, क्या था? तो ये सोरठों का संग्रह था। इसमें कितने सोरठे थे? तेरह सोरठे इसके अंदर थे, ठीक है। राजस्थान के क्रांतिकारी जो हार्डिंग्स बम केस के अंदर इन्वॉल्व थे और आजाद और भगत सिंह के साथ क्रांतिकारी गतिविधियों में सम्मिलित थे, टीकाराम पालीवाल, पंडित नैनूराम शर्मा, विशंभर दयाल या फिर प्रताप सिंह बारहट। तो इसका क्या आंसर आएगा? आता होगा ये सबको, जहां तक मुझे लग रहा है ये क्वेश्चन सबको आता होगा। हाँ, तो ऑलमोस्ट आंसर आ गया है जैसा कि मैं देख पा रही हूँ। यस, तो इसका आंसर आएगा प्रताप सिंह बारहट, ठीक है। विशंभर दयाल क्यों दिया इन्होंने? प्रताप सिंह बारहट भी आई थिंक इन्वॉल्व थे कहीं ना कहीं, विशंभर दयाल, ठीक है। तो इसका आंसर बच्चों एक बार चेक कर लेना, प्रताप सिंह बारहट मुझे लग रहा है वैसे इसका आंसर, हो सकता है गलत टाइप हो गया हो गलती से, ठीक है। तो चले, अर्जुन लाल सेठी जी को धन की आवश्यकता क्यों थी? अकात, अकाल राहत कार्यों के लिए, शिक्षण संस्थान के लिए, क्रांतिकारियों के साधन जुटाने के लिए या फिर धर्म प्रचार के लिए, ठीक है। तो अर्जुन लाल सेठी जी को क्या आएगी? तो उसको एक बार आंसर उसका क्रॉस चेक करके मैं नेक्स्ट क्लास में आपको बता देंगे, ठीक है। तो डोंट वरी, टेंशन मत लो उस क्वेश्चन के लिए। हाँ, अर्जुन लाल सेठी जी को धन की आवश्यकता किस लिए थी? हाँ, वो कई बार ना एक आधा क्वेश्चन ऐसा आ जाता है जिसमें दो दो आंसर्स होते हैं, ठीक है। तो वो बुक्स में कई बार इस तरीके से प्रिंट आउट चीजें हो जाती है, कोई बात नहीं। तो इसका आंसर देख लेते हैं, क्रांतिकारियों के लिए साधन जुटाने के लिए, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसका आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। सब लगभग सबने सही दे दिया है। तो ये कथन किसका है? यदि मैं राज्य की नौकरी करूंगा तो अंग्रेजों को बाहर निकाल फेंकने का काम कौन करेगा? अब ये समझ गए होंगे, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन थोड़ी देर पहले ही हमने किया है। सागरमल गोपा, पंडित हीरालाल शास्त्री, अर्जुन लाल सेठी या फिर गोकुल भाई भट्ट। तो इसका क्या आंसर होगा? ऐसा ऐसा क्वेश्चन अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने किया है, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अर्जुन लाल सेठी जी, ठीक है। तो ये कथन किसका है? अर्जुन लाल सेठी जी का ये स्टेटमेंट है। किस क्रांतिकारी की, राजस्थान के किस क्रांतिकारी की बरेली की जेल में आधुनिक यातनाओं के कारण मृत्यु हो गई थी? अर्जुन लाल सेठी, जमनालाल बजाज, सागरमल गोपा, प्रताप सिंह बारहट। तो ये भी सबको आंसर आता होगा, जहां तक मुझे लग रहा है सबको आंसर ये आता ही होगा। मैं पानी पी रही हूँ, ये मत सोचना मैडम गायब हो गई है, यही हूं मैं, कहीं नहीं जा रही भाई, ठीक है। इस टॉपिक को कंप्लीट करेंगे ही आज हम।
हम्म तो आंसर दिया कि नहीं दिया? डी डी आंसर दिया है। तो इसका आंसर है option number D, Pratap Singh Barhat. ठीक है, हम्म ठीक है। क्वेश्चन यहाँ पे क्या है? बरेली की जेल में। तो बरेली की जेल में कौन थे? प्रताप सिंह बारहट। राजस्थान का पहला उर्दू अखबार, ठीक है, मजहर उल सुरूर कहाँ से प्रकाशित किया गया? उदयपुर, अलवर, जयपुर या फिर भरतपुर। राजस्थान का पहला उर्दू न्यूज़पेपर अखबार यानी कि जैसलमेर में सागरमल गोपा की, हाँ, वो मृत्यु हो गई थी जेल के अंदर। और बरेली अगर क्वेश्चन आता है तो प्रताप सिंह बारहट। ठीक है, हम्म, तो इसका आंसर चेक कर लेते हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि भरतपुर। तो इसको नोट कर लो, याद कर लीजिए। राजस्थान का पहला उर्दू अखबार मजहर उल सरूर कहाँ से निकाला गया है? भरतपुर से निकाला गया है। ठीक है, इसको याद कर लेना सब सबके साथ। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का एकमात्र दैनिक समाचार पत्र जो सिंधी में प्रकाशित होता है, कहाँ से? सिंधी भाषा में, अजमेर से निकलता है और जिसे किशन व रियानी द्वारा निकाला गया। तो उस अखबार का ये नाम पूछ रहे सिंधी समाचार पत्र का, रिहान, सिंध राज हिंदू या फिर हिंदू भूमि। तो समाचार पत्र का, न्यूज़पेपर का नाम ये पूछ रहे हैं, बताइए, शाबाश। तो इसका क्या आंसर होगा? जो सिंधी भाषा में प्रकाशित होता है, अजमेर से प्रकाशित किया जाता है, तो इसका क्या आंसर आएगा? तो चलिए चेक कर लेते हैं। ठीक है, एक बच्चे कह रहे हैं बहन जी नमस्ते, लो नमस्ते, खम्बा घणी सबको। <laughs> ठीक है, खुश, आप खुश हो? तो हिंदू, इस अखबार का नाम क्या है? हिंदू। और जो दा हिंदू आता है वो सारी यूपीएससी की जनता पढ़ती है, दा हिंदू न्यूज़पेपर, है ना। चलो, देशी राज्यों से निकलने वाला पहला समाचार पत्र, ठीक है, सज्जन कीर्ति सुधाकर, ये कहाँ से निकाला गया था? ये मैं पहले भी करा चुकी हूँ एक दफा क्वेश्चन, उस टाइम सबने गलत किया था ये। सज्जन कीर्ति सुधाकर, उदयपुर, जयपुर, बूंदी या फिर अजमेर, बताइएगा इसका क्या आंसर होगा, बताओ, शाबाश। सज्जन कीर्ति सुधाकर कहाँ से निकाला गया था? उदयपुर आंसर दे दिया, चलिए चेक करते हैं। तो बिल्कुल करेक्ट, उदयपुर। पिछली बार सब बच्चों ने इसका आंसर अजमेर दिया था। ठीक है, तो क्या आंसर आएगा इसका? उदयपुर इसका आंसर आएगा।
अठारह में मुन्ना लाल शर्मा जी ने कहाँ से देश हितैषी नामक मासिक पत्रिका, समाचार पत्रिका प्रकाशित की थी? बूंदी से, जयपुर से, अजमेर से या फिर उदयपुर से? आज तो आंसर सही दिख रहे हैं, आज तो आंसर्स में गलती नहीं है, ऊपर नीचे नहीं चढ़े हुए अक्षर। वो पिछली बार एक बार गड़बड़ हो गई थी ना कल के सेशन में, शायद से कल या परसों के सेशन में किसी तो हाँ, राजस्थान टाइम्स अजमेर से, बिल्कुल सही, राजस्थान टाइम्स अजमेर से। और दोनों ही अखबार कब निकाले गए थे? अठारह सौ पिचासी में। अठारह सौ पिचासी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना वर्ष। ठीक है, ये सारे पॉइंट्स मैंने करवाए थे आपको पहले भी। ठीक है, एक बार मेरी गुड़िया का नाम भी ले दो, दिव्या है। <laughs> हेलो दिव्या, ठीक है, खुश? अब और डिमांड तो नहीं आएगी कोई, मैम ये भी कर दो वो भी कर दो। हम्म, चलो पढ़ लेते हैं, पढ़ लो बच्चों पढ़ लो। तो इसका आंसर जो है अजमेर दिया है, तो चलिए चेक करते हैं। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, इसका आंसर है अजमेर। ठीक है, तो इसको एक बार याद कर लेते हैं। अठारह सौ बयासी में मुन्ना लाल शर्मा जी ने कहाँ से देश हितैषी नामक समाचार पत्रिका प्रकाशित की थी? तो आंसर हो जाएगा हमारा option number C Ajmer. Ajmer से राजस्थान टाइम्स भी अठारह सौ पिचासी में प्रकाशित हुआ था। ठीक है, सर्वहित समाचार पत्र का प्रकाशन बूंदी से हुआ था, किसके द्वारा किया गया था? सर्वहित, ठीक है, समाचार पत्र का नाम है सर्वहित, सर्वे सुखिना। ठीक है, तो दीनबंधु, मुंशी कन्हैयालाल, पंडित राम प्रताप शर्मा या फिर मुंशी समर्थ दान। तो इसका क्या आंसर आएगा बताइए, शाबाश। क्यूट से बच्चे हैं हमारे राजस्थान में, बताओ क्या आंसर होगा इसका? बी आंसर दिया है, तो चलिए चेक कर लेते हैं। इसका आंसर है पंडित राम प्रताप शर्मा। ठीक है, तो याद कर लीजिए इसका आंसर क्या हो जाएगा। सर्वहित समाचार पत्र किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? पंडित राम प्रताप शर्मा जी के द्वारा। ठीक है, हाँ ठीक है, क्लियर है। चले आगे चलते हैं, शाबाश। उन्नीस सौ तेईस में राजस्थान नामक समाचार पत्र का प्रकाशन कहाँ से किया गया, जो किसने निकाला था? ऋषि दत्त मेहता जी के द्वारा निकाला गया था। तो ऑप्शंस है हमारे पास अजमेर, अजमेर में फिर पार्टिकुलर जगह भी पूछ रहे हैं, ब्यावर, बूंदी या फिर सारी जगह से ही निकाला गया था। तो इसका क्या आंसर होगा बताओ, इसका क्या आंसर होगा? पढ़ लो बच्चों, पढ़ लो <laughs> पढ़ लो पढ़ लो। कोई भी क्वेश्चन आएगा ना फिर एग्जाम में, फिर याद आएगी अच्छा ये तो उस क्लास में कवर हुआ था, है ना। आंसर दे दिया इसका ब्यावर। चले चेक कर लेते हैं, बिल्कुल करेक्ट, एकदम सही, वाह क्या बात है, ब्यावर इसका सही आंसर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन कर ले। चलो लाइक कर दिया, सब्सक्राइब कर दिया, शेयर कर दिया, कर दिया सबने या नहीं कर दिया बताओ? शाबाश, कर दिया, लग रहा है मुझे, है ना।
हम्म उन्नीस सौ उनतालीस में नवजीवन का प्रकाशन कहाँ से किया गया, जिसमें जागीरदारी शोषण के खिलाफ आवाज उठाई गई और जिसे नारायण सिंह द्वारा निकाला गया? ठीक है, जोधपुर, अजमेर, ब्यावर, उदयपुर। नवजीवन का प्रकाशन कहाँ से किया गया? नवजीवन अखबार के बारे में पूछना चाह रहे हैं, जिसने जागीरदारी शोषण के खिलाफ आवाज उठाई थी, नारायण सिंह जी ने इसको निकाला था। नवजीवन न्यूज़पेपर, उदयपुर। बताइए इसका क्या आंसर होगा, इसका क्या आंसर होगा? तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो इसका आंसर है Ajmer, option number B Ajmer इसका आंसर आएगा। ठीक है, ज्यादा मैं आंसर्स तो नहीं देख रही हूँ किसी के आए हो, आंसर्स दो, नहीं आता तो नॉट एप्लीकेबल लिख दो या स्किप लिख दो, पास लिख दो, कुछ भी लिख दो। ठीक है, राजस्थान केसरी समाचार पत्र विजय सिंह पथिक जी के द्वारा 1920 में कहां से निकाला गया? ये तो आसान है, आता होगा। शाहपुरा, वर्धा, जयपुर या फिर अजमेर, कहां से निकाला गया था बताओ? शाबाश, ये तो आता होगा, वर्धा आंसर दिया है इसका। तो चेक करते हैं, इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी वर्धा। 1928 में त्याग भूमि मासिक पत्रिका अजमेर में किसके संपादन में प्रकाशित हुई थी? केसरी सिंह बारहट, जय नारायण व्यास, हरिभाऊ उपाध्याय या फिर ऋषिदत्त मेहता। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। त्याग भूमि, त्याग भूमि कहाँ से निकाला गया था? नहीं, कहाँ से नहीं, किसने संपादन किया था, सॉरी। हाँ, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Haribhau Upadhyay ji के द्वारा। बिल्कुल सही आंसर है option number C Haribhau Upadhyay ji के द्वारा। ठीक है, जयपुर में राजस्थान पत्रिका कौन से वर्ष में कर्पूरचंद कुलिश जी के द्वारा दैनिक संध्या के रूप में प्रारंभ की गई? तो वर्ष भी इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ बावन, छप्पन, साठ या फिर उन्नीस सौ पचास। तो ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, बताइएगा इसका क्या आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ छप्पन। चलिए चेक करते हैं, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ छप्पन। जयनारायण व्यास जी ने 1935 में अखंड भारत नामक दैनिक समाचार पत्र का संचालन कहाँ से किया था? बॉम्बे से, जोधपुर से, अजमेर से या फिर वर्धा से? अखंड भारत दैनिक समाचार पत्र का संपादन इन्होंने कहाँ से किया था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका क्या आंसर आएगा?
आज ओनली समाचार पत्र ही पढ़ेंगे क्या? आज आप लेट आए हो ना, इससे पहले मैं ऑलरेडी बहुत सारे टॉपिक्स करा चुकी हूँ। ये हमारा तीसरा टॉपिक चल रहा है आज का, ठीक है। हाँ ठीक है, कौन कौन से टॉपिक कराए हैं बच्चों बताओ, कौन कौन से टॉपिक कराए हैं? चलो इसका आंसर चेक कर लेते हैं। तो इसका आंसर है बॉम्बे, ठीक है। कहाँ से संचालन किया था? मुंबई से इन्होंने इसका संचालन किया था, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। हाँ, निम्नलिखित में से किस ब्रिटिशर, किस इंग्लिश व्यक्ति ने कहा था मैंने आज तक प्रताप सिंह बारहट जैसा युवक नहीं देखा? Lord Hardinge, Lord Curzon, Edward सप्तम या फिर चार्ल्स क्लीवलैंड। क्योंकि इन्होंने इस जो ये जो ब्रिटिशर थे इन्होंने कहा था कि तुम्हारी माँ घर पे रोती है, ठीक है। तो वो कहते हैं एक माँ रोती है, लेकिन एक माँ है वो तो हजारों माएँ भी रोती है, ठीक है। तो पूरा भारत को देखकर इन्होंने ऐसा कुछ कहा था। एडवर्ड सप्तम तो गलत है, नहीं नहीं, इसका आंसर आएगा option number Cleveland, option number C, Charles Cleveland ने कहा था फिर, ठीक है। इन्होंने इतना बहुत अच्छा जवाब, हाजिर जवाब इनको दिया था, तो क्यों उन्होंने कहा था मैंने आज तक प्रताप सिंह बारहट जैसा युवक नहीं देखा। किसने कहा था? चार्ल्स क्लीवलैंड ने कहा था, ठीक है। इसको नोट कर लो जिसका भी गलत है। ये तो बच्चे बच्चे को आता होगा। पाथल पीथल धरती धोरारी के रचयिता कौन है? मेघराज मुकुल, कन्हैयालाल सेठिया, नाथू सिंह महरिया या फिर कोई भी नहीं। तो ये तो ये सबको आता होगा, पता है मुझे। कुछ भी नहीं आता, परेशान क्यों होना है? नहीं आता तो हम कर रहे हैं ना याद, टॉपिक पढ़ेंगे, थ्योरी बुक पढ़ना। इस टेस्ट से आपको ये पता चलेगा कि आज आपका कौन सा टॉपिक कम तैयार है। जो टॉपिक कम तैयार है उसकी थ्योरी पढ़ो, उसको बुक से कवर करो, फिर दोबारा से एमसीक्यूज बनाओ, ठीक है। तो हो जाएंगे तैयार। हाँ, परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। रोना नहीं है हर चीज के ऊपर, नहीं आता तो तैयार करो बस। कन्हैया लाल सेठिया, जितना टाइम हम रोने में लगाएंगे उतने में तो दो चार फैक्ट याद हो जाएंगे, ठीक है। कन्हैया लाल सेठिया, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। Rajasthan के किस क्रांतिकारी को उनकी नेतृत्व क्षमता के कारण सरदार की उपाधि से सम्मानित किया गया है? हरलाल सिंह, छगन राज चौपासनी वाला, बीरबल सिंह या फिर शोभाराम। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बताइएगा इसका क्या आंसर होगा। शाबाश, ये भी नहीं आता, एक आधा बच्चे का ठीक है, बाकी सबका गलत है। तो इसका आंसर है option number A, Sardar Harlal Singh. इसका आंसर क्या है? Option number A, Sardar Harlal Singh ji को सरदार की उपाधि दी गई थी, ठीक है। शेरे भरतपुर के नाम से किसको जाना जाता है? जुगल किशोर चतुर्वेदी जी को, गोकुल जी वर्मा, शोभाराम कुमावत या फिर जय नारायण व्यास। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, शेरे भरतपुर के नाम से किसको जाना जाता है? हाँ, हरलाल जी आएगा, सबका गलत है तकरीबन, मुझे लग रहा है एक दो लर्नर का ही सही हुआ है। हम्म, तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? चलिए चेक करते हैं इसका आंसर। गोकुल जी वर्मा, इसको करेक्ट कर लो। गोकुल जी वर्मा को शेरे भरतपुर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसका आंसर ए दे रहे हैं ज्यादातर लर्नर्स जो मैं देख पा रही हूँ, ठीक है। चलो इसको चेक कर लेंगे एक बार। गोकुल जी वर्मा, वैसे आंसर है गोकुल जी वर्मा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रताप सिंह बारहट जी को कौन से षड्यंत्र केस के तहत जेल भेजा गया था? बनारस, लाहौर, अलीपुर या फिर मेरठ? प्रताप सिंह बारहट जी को कौन से षड्यंत्र के तहत भेजा गया था, बताइए। डी आंसर दिया है मेरठ षड्यंत्र, बाकी सब ए भी आंसर आया है मीरा कुमारी का, बनारस। तो सबके अलग अलग आंसर्स हैं। मुझे जो लग रहा है ए और डी में ज्यादा डाउट है बच्चों को। चलो चेक कर लेते हैं। बनारस षड्यंत्र, option number A is the right answer. याद कर लो इसको, बनारस षड्यंत्र, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। Rajasthan में पत्रकारिता का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। हरिभाऊ उपाध्याय, रामकरण असोपा जी को, कर्पूर चंद्र जी को या फिर झाबरमल शर्मा जी को। पत्रकारिता के भीष्म पितामह गोकुल जी वर्मा ही है ना? हाँ ठीक है। फिर ज्यादातर जनता जिनका गलत है वो नोट कर लेना, ठीक है, बस यही कह रही हूं मैं। हाँ, जिसके जो जो क्वेश्चन गलत हो रहे हैं नोट कर लेना, बुक में क्रॉस चेक भी कर लेना अच्छे से, ये बोल रही हूँ। हाँ, तो इसका आंसर सही आ गया है, ये सबको आता है ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट बिल्कुल करेक्ट है, एकदम करेक्ट है, झाबरमल शर्मा जी, बिल्कुल सही, ठीक है। जयपुर में 1905 में जैन शिक्षा प्रचारक समिति की स्थापना किस व्यक्ति के द्वारा की गई? अर्जुन लाल सेठी, ज्वाला प्रसाद शर्मा, विजय सिंह पथिक और केसरी सिंह बारहट। तो इसका क्या आंसर आएगा बताइए? शाबाश। गुड इवनिंग एवरीवन, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना, अनअकैडमी के लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर लेना, वहां पे बहुत सारी अनलिमिटेड फ्री लाइव टेस्ट और आपको प्लस क्लासेस मिलने वाली है। प्लस क्लासेस के लिए तरुणा का लाइव कोड लगा लेना। सीईटी आरओ के जो पेपर है, कोर्सेज हैं, 6 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो आज रात Subscription लेने पर आपको 20% का डिस्काउंट इसमें मिल जाएगा। अर्जुन लाल सेठी आंसर दे दिया है सारी जनता ने, option number A is the right answer. इसके बाद है पंछीड़ा नामक गीत के माध्यम से क्रांतिकारियों का उत्साह बढ़ाने वाले स्वतंत्रता सेनानी कौन थे? ये सबको आता होगा। पंछीड़ा नामक लोक गीत किसके द्वारा लिखा गया है? पंडित हीरालाल शास्त्री, माणिक्यलाल वर्मा, विजय सिंह पथिक या फिर केसरी सिंह बारहट। तो इसका क्या आंसर होगा? तो ये सबको आता होगा, जहां तक मुझे लग रहा है बच्चे बच्चे को इसका आंसर आना चाहिए।
हम्म आता है ना, देखो मैं बोल रही हूँ ना, बिल्कुल करेक्ट, एकदम करेक्ट। हरीश ठीक कर लो, इसका आंसर ए नहीं आएगा, इसका आंसर आएगा option number B Manikya Lal Verma ji. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसका आंसर आएगा option number B Manikya Lal Verma ji. Bharatpur राज्य के स्वतंत्र आंदोलन के नेता कौन थे? स्वतंत्रता आंदोलन के नेता कौन थे? टीकाराम पालीवाल, शोभाराम कुमावत, जयनारायण व्यास या फिर किशन लाल जोशी। भरतपुर आंदोलन से जुड़े हुए क्रांतिकारी का नाम यहां से पूछा गया है, ठीक है। हम्म तो इसका क्या आंसर आएगा बताइएगा। कल हम आपकी अगली क्लास जो है ना बच्चों तीन अक्टूबर को होएगी, ठीक है, चार बज के चवालीस मिनट पे, ठीक है। और टॉपिक रहेगा डायनेस्टीज। क्या टॉपिक रहेगा? डायनेस्टीज, यानी कि राजस्थान के राजवंश। क्वेश्चन समझ में आ गया? टॉपिक अगली क्लास के टेस्ट का, तो आप चाहें तो तैयारी भी करके आ सकते हो, ठीक है। तो इसका आंसर आ गया है, डी आंसर दिया है, चलिए चेक कर लेते हैं। किशन लाल जोशी बिल्कुल करेक्ट, एकदम करेक्ट, किशन लाल जोशी, ठीक है। महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए 1927 में हटुंडी अजमेर में महिला शिक्षा सदन और समाज सेवा के लिए गांधी आश्रम और गांधी सेवा संघ की स्थापना किसके द्वारा की गई? पंडित भवानी सहाय शर्मा, अर्जुन लाल सेठी, बालमुकुंद बिस्सा या फिर हरिभाई उपाध्याय। तो इसका क्या आंसर होगा बताइएगा, ठीक है। और आज रात को लर्निंग ऐप पे भी आ सकते हो दस बजे Special Classes में। तो इसका आंसर सबने डी दिया है, तो चेक कर लेते हैं। बिल्कुल करेक्ट, एकदम सही आंसर है हरिभाऊ उपाध्याय जी के द्वारा हटुंडी अजमेर में महिला शिक्षा सदन, ठीक है, और गांधी आश्रम और गांधी सेवा संघ की स्थापना की गई हरिभाऊ उपाध्याय जी के द्वारा। विशंभर दयाल जी कहाँ के निवासी थे? अजमेर, कोटा, भरतपुर या फिर अलवर, बताइएगा। विशंभर दयाल जी कहाँ के निवासी थे? तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? कोटा आंसर दिया है, तो चलिए चेक कर लेते हैं। बाकी सब भी दे रहे हो या नहीं? कोटा एक का सी है आंसर, यानी कि भरतपुर, ओके। तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए अजमेर, ठीक है। तो इसका आंसर याद कर लीजिए अजमेर, ठीक है। इसका आंसर क्या आएगा? अजमेर। बालमुकुंद बिस्सा जी कहाँ के मूल निवासी थे? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। शाहपुरा भीलवाड़ा, बस्सी चित्तौड़गढ़, भीनमाल जालोर या फिर पीलवा जोधपुर। वेरी नाइस क्वेश्चन, बताइए। तो इसका क्या आंसर होगा? बालमुकुंद बिस्सा जी, बताइएगा।
वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना, ठीक है। आप लोग शेयर नहीं करते हो जहां तक मुझे लगता है, तो अगर आपको अच्छी लगती है एमसीक्यू सीरीज तो इसको शेयर कर दिया करें, एक बटन ही प्रेस करना होता है जस्ट। तो इसका आंसर आ गया है, तो इसका आंसर है पीलवा जोधपुर। बाल मुकुंद बिस्सा जी कहाँ के रहने वाले थे? पीलवा जोधपुर के मूल निवासी थे। संत भूरी बाई अलग जी का कार्य क्षेत्र कौन सा था? ठीक है, ढूंढाड़, हाड़ौती, मेवाड़ या फिर मारवाड़, बताइएगा इसका क्या आंसर आएगा। शाबाश। ठीक है, तो डायनेस्टीज के ऊपर ले लूं अगला टेस्ट। अगर आपको और कोई टॉपिक या कुछ भी कवर करना हो कमेंट सेक्शन के अंदर मेंशन कर दीजिएगा। एक तो सेशन कैसा लगा या फिर कौन सा टॉपिक आपका कमजोर है जिसपे आप क्वेश्चंस चाहते हैं, ठीक है। और अगर आप कोई टॉपिक भी पढ़ना चाहते हैं थ्योरी, लेकिन उसके लिए बहुत सारे लर्नर्स होने चाहिए, अगर आप एक टॉपिक को बहुत अच्छे तरीके से डिटेल तरीके से कवर अप करना चाहते हैं तो, तो इसका आंसर आ गया है ऑप्शन नंबर सी यानी कि मेवाड़। ठीक है, तो भूरी बाई अलग का कौन से कार्य क्षेत्र कौन सा था? मेवाड़। आज़ादी के दीवाने और जैसलमेर के गुंडाराज नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? ये तो कई बार कर लिया है, फौरन से पहले आंसर दे दो, जल्दी से करते हैं इस क्वेश्चन को, ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे इस क्वेश्चन पे क्योंकि कई बार ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं। शाबाश, बताइए इसका क्या आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सागरमल गोपाजी। ठीक है, हम्म 1944 के जयपुर प्रजामंडल के अधिवेशन की अध्यक्षता किस महिला ने की थी? रमा देवी देशपांडे, जानकी देवी बजाज, महिमा देवी किंकर या फिर रतन शास्त्री जी? बताइए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, किसके द्वारा की गई थी? इसका क्या आंसर आएगा? हाँ, तो इसका आंसर है option number B Janaki Devi Bajaj, इनके द्वारा अध्यक्षता की गई थी 1944 में। ठीक है, विजय सिंह पथिक जी ने कौन से आंदोलन का नेतृत्व किया था? दुधवा खरा, असहयोग आंदोलन, शेखावाटी या फिर बिजोलिया आंदोलन? विजय सिंह पथिक जी कौन से आंदोलन से संबंधित थे? हम्म उसका आंसर होगा जानकी देवी बजाज, बिल्कुल सही, बिजोलिया। ठीक है, आसान नहीं है तो क्वेश्चन। जोधपुर की स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने केसरिया साड़ी पहनकर महिलाओं के सत्याग्रह दस्ते का नेतृत्व किया, महिमा देवी किंकर, दुर्गावती देवी, जानकी देवी बजाज या फिर सीता देवी। तो इस क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा बताइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? चार ऑप्शंस हमारे सामने दिए गए हैं।
ऑप्शन नंबर ए आंसर दिया है महिमा देवी किंकर। चलो चेक करते हैं इसका आंसर। तुक्का लगाया है, अच्छा तो तुक्का सही हो गया आपका, महिमा देवी किंकर। ठीक है, बिल्कुल सही आंसर इसका हो गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने उदयपुर में कौन सी संस्था की स्थापना की? आर्य समाज, परोपकारिणी सभा, इजलास सभा या फिर रामकृष्ण मिशन। तो क्या आंसर इसका आएगा बताइए? शाबाश, इसका क्या आंसर होगा? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी परोपकारिणी सभा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी परोपकारिणी सभा। राजपुताना मध्य भारत सभा की स्थापना कौन से वर्ष में हुई थी? 1915, 18, 19 या फिर 20। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इसका क्या आंसर होगा? अच्छे से प्रश्न सॉल्व हो रहे हैं, मैं ये चाहती हूँ आराम आराम से सॉल्व करो, कोई जल्दीबाजी नहीं करो, ठीक है। और जिससे क्वेश्चन सॉल्व करने से आपको ये पता चल जाएगा आपका ये टॉपिक तैयार है या नहीं तैयार है। अगर तो टॉपिक वीक है तो परेशान नहीं होना, टॉपिक को थ्योरी पढ़ो और फिर दोबारा से क्वेश्चन बनाओ ताकि आपका वो टॉपिक एक ही बार में पक्के तरीके से तैयार हो जाए, ठीक है। शाबाश। चले तो इसका आंसर देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर बी ज्यादा दिया है, बिल्कुल सही है, 1918 में, ठीक है, राजपुताना मध्य भारत सभा। 19वीं सदी में राजपुताना समाचार आता था, एक साप्ताहिक पत्र हिंदी व उर्दू में किसके द्वारा संपादित किया जाता था? ललित नारायण, कन्हैयालाल, हनुमान सिंह या फिर बख्शी लक्ष्मण दास जी के द्वारा। तो इसका क्या आंसर होगा बताइएगा, ठीक है। अगली क्लास आपकी 3 अक्टूबर को होगी, टाइमिंग याद रखिएगा चार बज के चवालीस मिनट पे, ठीक है। 3 तारीख को टॉपिक रहेगा राजवंश, डायनेस्टीज ऑफ राजस्थान, ठीक है। तो इसका आंसर सबने दे दिया है, तो चेक कर लेते हैं। कन्हैया लाल, ठीक है, तो किसके द्वारा किया गया? कन्हैया लाल जी के द्वारा किया गया। स्वतंत्रता से पहले राजस्थान का कौन सा समाचार पत्र है आर्य समाजी विचारधारा का संवर्धक नहीं था? देश हितैषी, जनहितकारक, परोपकार या फिर राजपुताना गजट, मतलब उसका समर्थक जो है एक तरीके से नहीं था। तो बताइएगा इसका क्या आंसर आएगा। क्लास बस खत्म हो गई, एक मिनट की क्लास रह गई है, एक मिनट की बस। मैंने बोला था सिक्स थर्टी तक क्लास लेंगे आज हम, है ना। अगली क्लास तीन अक्टूबर को होगी, रात को दस बजे Unacademy के लर्निंग ऐप पे फ्री लाइव क्लास होगी। प्लस क्लासेस के लिए TARUNALIVE कोड लगा के ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट के लिए RPSC प्लस Subscription को ज्वाइन कर लीजिएगा। सीईटी RO के कोर्सेज छह अक्टूबर से स्टार्ट हो रहे हैं और RAS के कोर्सेज ऑलरेडी चल रहे हैं। तो इसका आंसर है option number D Rajputana gazette, ठीक है। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? Option number D Rajputana gazette, ठीक है।
तो आई होप आज के लिए इतना काफी है। चलो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं जाते जाते, जाने से पहले लास्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने राजस्थान के राजकीय शासक वर्ग के लिए पृथक शिक्षा संस्थान की आवश्यकता पर बल दिया था? Colonel Loach, Lord Lansdowne, Captain Walter या फिर लॉर्ड मेयो। किसने कहा था कि जो राजसी शासक हैं, प्रिंसली स्टेट्स के राजा महाराजा हैं, उनके बच्चों के लिए एक अलग से एजुकेशनल इंस्टीट्यूट होना चाहिए? तो ऐसा किसके द्वारा कहा गया था, बताइएगा, शाबाश। ठीक है, जिस जिस टॉपिक पर क्वेश्चन चाहिए कमेंट सेक्शन में बताइएगा। सेशन कैसा लगा ये भी बता के जाना, ठीक है। हाँ, तो इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है कैप्टन वॉल्टर। किसने कहा था? कैप्टन वॉल्टर ने कहा था, ठीक है। तो इसके कितने क्वेश्चन रह गए हैं इस सीरीज के, देख लेती हूँ, ठीक है। तो काफी सारे क्वेश्चन पड़े हैं, तो अगली बार जो है नेक्स्ट सेशन में हम यहीं से कंटिन्यू करने वाले हैं, ठीक है। तो इससे जो आगे के क्वेश्चन है वहां से हम स्टार्ट करेंगे, उसके बाद डायनेस्टीज को कवर करना स्टार्ट करेंगे। तीन अक्टूबर को आप सबकी क्लास होगी। आई होप आपने सेशन से कुछ ना कुछ सीखा होगा, ठीक है। TARUNALIVE कोड लगा के आप हमारी प्लस कम्युनिटी का पार्ट बन सकते हैं, ठीक है। और कोई डाउट या क्वेरी तो नहीं है किसी को, ठीक है। तो आज का सेशन यहीं तक, ठीक है। थैंक यू सो मच, सब लोग इतने लंबे समय तक बने रहे सेशन के अंदर, और आई होप आपने कुछ ना कुछ सीखा होगा। rpsc प्लस को ज्वाइन कर लीजिएगा, रेफरल कोड लगा लेना TARUNALIVE। अगर किसी की भी थ्योरी वीक है, थ्योरी, टेस्ट, नोट्स वगैरह सब कुछ आपको एक ही जगह पे मिल जाएगा और सारे कोर्सेज के लिए भी, ठीक है। TARUNALIVE, ठीक है। इसमें कोई स्पेस नहीं देना, ये कोड एक साथ लगेगा, स्पेस नहीं देना इसमें, ठीक है। चलिए, thank you everyone, thank you so much. जो और सेशन अच्छा लगा हो तो कमेंट्स में लिख के जाना ताकि मुझे अच्छा लगे, मोटिवेशन लेवल बढ़ा रहे, और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना, ठीक है। सबको मेरी तरफ से घनी घनी राम राम, थैंक यू।